गर्मियों में अपने शरीर को हाइड्रेट रखना बहुत ज़रूरी है। बढ़ते टेम्परेचर में जब शरीर थकान और कमजोरी महसूस करता है तो nariyal pani का सेवन इन सब से छुटकारा पाने का एक अच्छा विकल्प होता है। nariyal pani पीने से बॉडी में पानी की कमी नहीं रहती। इसके अलावा बॉडी वेट कंट्रोल करने में व स्किन ग्लो करने में भी मदद मिलती है। शरीर में थकान या कमजोरी जैसी समस्याएं होना, यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता का कमज़ोर होना, जो आपके विभिन्न रोगों से पीड़ित होने से पहले के लक्षण हो सकते हैं। अगर आप भी कमजोरी व थकान जैसे लक्षण महसूस कर रहे हैं तो मैं हूं आयुर्वेद एवं home remedy expert doctor S S Yadav और आज मैं आपको छह ऐसी समस्याओं में nariyal pani पीने के फ़ायदे बताऊंगा जिसका सेवन करने से आपकी ये समस्याएं पल भर में दूर हो जाएंगी। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं nariyal pani का सेवन किस तरह से अलग-अलग बीमारियों को बॉडी से दूर रखता है या अलग-अलग छह बीमारियों में nariyal pani ke fayde. साथियों, गर्मी के दिनों में घर से निकलने पर सूरज की तपीस व गर्म हवाओं के कारण हमारे शरीर में मौजूद पानी पसीने के रूप में शरीर से बाहर निकल जाता है। ऐसे में कई बार हम डिहाइड्रेशन के शिकार हो जाते हैं, इसलिए गर्मी के दिनों में अपने शरीर को हाइड्रेट रखना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। और किसी भी मौसम में शरीर को हाइड्रेट रखने का सबसे आसान तरीका है nariyal pani का सेवन करना। nariyal pani ना केवल हमारे शरीर को हाइड्रेट रखता है बल्कि यह हमारे वजन को भी नियंत्रित रखता है। हाई ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए तो nariyal pani अमृत के समान माना जाता है। यह नेचुरल वाटर ब्लड प्रेशर को नियंत्रित रखता है। चलिए जानते हैं nariyal pani पीने के ऐसे ही छह रोगों में फायदे के बारे में विस्तार से। इसका पहला फायदा है दिल को स्वस्थ रखना। आपको बता दूं, दिल के मरीजों के लिए nariyal pani बहुत ही फायदेमंद होता है। nariyal pani में भरपूर मात्रा में पोटेशियम पाया जाता है जो दिल के मरीजों के लिए और हाई ब्लड प्रेशर के लिए बहुत ही लाभकारी होता है। nariyal pani का दूसरा लाभ है हड्डियों को मजबूत बनाना। nariyal pani ना केवल हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है बल्कि यह हड्डी से जुड़ी कई प्रकार की बीमारियों में भी लाभदायक होता है। nariyal pani में मौजूद भरपूर मात्रा में कैल्शियम दांतों और हड्डियों को मजबूत करने में असरदार होता है। इसका तीसरा असरदार फायदा होता है वजन घटाने में। जो लोग मोटापे की समस्या से ग्रसित होते हैं उन्हें nariyal pani पीने की सलाह दी जाती है, क्योंकि nariyal pani में फैट की मात्रा बहुत ही कम होती है और यह आपको पूरे दिन तरोताज़ा महसूस करवाता है। चौथे फायदे के तौर पर यह शरीर को हाइड्रेट रखने के साथ साथ त्वचा में भी निखार लाता है।
इसके अलावा त्वचा की दूसरी बीमारियां, पिंपल्स व रैशेज जैसी समस्याएं भी दूर होती हैं। पांचवें फायदे के तौर पर यह खाना पचाने में मददगार होता है। nariyal pani में भरपूर मात्रा में मैग्नीशियम और फाइबर जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो पेट से जुड़ी समस्याओं में काफ़ी फायदेमंद होते हैं। इसके नियमित सेवन से कब्ज, एसिडिटी व पेट की अन्य बीमारियों से भी छुटकारा मिलता है। छठे फायदे के तौर पर यह किडनी स्टोन के खतरे को कम करता है। nariyal pani पीने से इसमें मौजूद पोषक तत्व किडनी में स्टोन बनने से रोकते हैं। साथियों, जिन लोगों को किडनी में स्टोन की समस्या होती है उन लोगों को कुछ दिन लगातार nariyal pani का सेवन करना चाहिए। अगर सही मायने में देखा जाए तो nariyal pani का सेवन करने से हमारा लीवर साफ होता है, जिससे हमारा मेटाबॉलिज्म दुरुस्त होता है। अगर व्यक्ति का लीवर और मेटाबॉलिज्म दुरुस्त हो तो ऊपर बताई गई सही बीमारियां खुद ब खुद दूर हो जाएंगी। इसलिए हफ्ते में कम से कम दो बार इन बीमारियों से पीड़ित व्यक्ति nariyal pani का सेवन जरूर करें। उम्मीद करता हूं आप इस जानकारी का पूरा फ़ायदा उठाने के साथ साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे ताकि दूसरे लोग भी जानकारी का फ़ायदा उठा सकें। वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का डाउट होने पर कमेंट करें। इसी तरह के स्वास्थ्यवर्धक वीडियो देखने के लिए व मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन हिट करें व ऑल पर क्लिक करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह के दूसरे स्वास्थ्यवर्धक वीडियो कंटेंट के साथ। तब तक खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय हिंद, जय भारत।